Rrb je की वैकेंसी कब आएगी? Sir RRB senior section engineer की वैकेंसी कब आएगी? ये सवाल लगातार आते रहते हैं और कुछ ना कुछ बीच में ऐसा आ जाता है जिसमें कि हमें पता चलता है, लेकिन फिर हम निराश हो जाते हैं। लेकिन उम्मीद ही एक ऐसी जगह है, या फिर आप कह सकते हैं उम्मीद ही एक ऐसा आप कह सकते हैं पूरी ज़िंदगी में हमारे पास होता है जिस पर हम आगे बढ़ते रहते हैं। और वही एक उम्मीद लेकर आज मैं फिर इस सेशन में आया हूं। देखिए, उम्मीद की अगर मैं बात करता हूं तो अभी अभी स्टूडेंट के ही, ठीक है ना, यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं संयुक्त युवा मोर्चा के जो प्रेसिडेंट हैं वो रेलवे की चेयरमैन जय वर्मा जी से मिले। इस बारे में काफ़ी लंबी बातचीत हुई है। इसमें क्या बातचीत हुई है मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए, इनको कहना यह है कि हमने आरटीआई लगाई जब 2022 में, 2020 में, 2023 में, कभी पता चलता है कि तीन लाख पद खाली हैं, कभी पता चलता है दो लाख पद खाली हैं, कभी पता चलता है वन पॉइंट सेवन सेवन लाख खाली हैं। कहते हैं जी हमें चलो कभी ज़्यादा पता चलते हैं, कभी कम पता चलते हैं। और 2019 में जब चुनाव हुआ था तब हमें ये बताया गया था कि हम आने वाले इलेक्शन तक चार लाख वैकेंसीज रेलवे निकालेगी। और ये वैकेंसी सिर्फ स्टूडेंट के करियर की बातचीत नहीं है, इससे स्टूडेंट के अपने करियर के साथ साथ उसके परिवार की जो एक आर्थिक क्षमता होती है वो भी जुड़ी होती है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी हो सकता है कि अगर समय से वैकेंसी आ जाती तो वो अपना पेपर दे के अभी तक सेलेक्ट होकर और कमाना शुरू कर देते, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिनकी एज उस समय पूरी हो गई। तो इसमें ये डिमांड भी रखी गई है कि भाई उन बच्चों को कम से कम तीन साल का रिलैक्सेशन मिलना चाहिए, क्योंकि आप देखें तो चार से पाँच साल का गैप हो चुका है और कम से कम तीन साल का रिलैक्सेशन मांगना कोई गलत बात नहीं है और मैं इस चीज़ का बिल्कुल सपोर्ट भी करता हूं। कहीं ना कहीं अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर इन्होंने अपना क्या आश्वासन दिया, जब इनसे काफ़ी सारी बातचीत हुई जया वर्मा जी से, तो उन्होंने कहा कि भाई हम ये भी कोशिश कर रहे हैं इंश्योर करने की, क्योंकि मतलब अब इन्होंने बोला है तो हमारे पास मानने के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन तो नहीं है अभी, लेकिन कम से कम इनकी बात पहले सुननी तो पड़ेगी। इनका कहना है जैसे कि एसएससी के पास, आईबीपीएस के पास, यूपीएससी के पास उनका वार्षिक कैलेंडर होता है, मतलब ईयरली कैलेंडर होता है, ऐसे ही रेलवे के पास भी एक कैलेंडर अब से होगा, ऐसा कहा गया है, ठीक है ना। करीब पांच साल से भर्ती नहीं आई है, ठीक है ना, तो तीन साल के रिलैक्सेशन दिए जाने की भी एक उम्मीद है। एएलपी टेक्नीशियन, जेई और एसएससी जैसी पोस्ट के ऊपर युद्ध स्तर पर वे क्या कहते हैं कि ये हम भर्ती करेंगे। अब ये युद्ध स्तर पर तो पता नहीं, लेकिन ये नोटिफिकेशन का ही नहीं बता रहे हैं। इतनी आरटीआई, इतना कैंपेनिंग और इतना हमने ट्विटर कैंपेन भी किया था, आपको याद होगा दो बार, इतना रैंक किया वो ट्विटर के ऊपर, उसके बावजूद भी कोई अभी तक जवाब हमें मिला नहीं है ऑल्दो, ठीक है ना। इंजीनियरिंग के छात्रों के साथ तो खासकर ऐसा हो रहा है, लेकिन इसमें एक उम्मीद की बात यह है, अगर आप देखेंगे तो अभी रेलवे पुलिस फोर्स की वैकेंसी निकली है, ठीक है ना, जिसके ऊपर हमारी वीडियो भी बनी हुई है। इसमें क्या वैकेंसी है कैसे आप देख सकते हैं, आई बटन में अटैच करा देंगे आपके लिए।
इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो एक चीज़ ये नज़र आती है कि कम से कम चलो रेलवे ने अपनी वैकेंसी निकालना शुरू किया है, तो हो सकता है कि अब जो इन्होंने अपना कहा है कि हम इंजीनियर्स के लिए जेई की, एसएससी की, टेक्नीशियन की, एएलपी की जो वैकेंसी निकाल सकते हैं उसे निकालेंगे। इसके साथ साथ ठीक है ना, इन्होंने ये माना भी है कि हाँ आ, कुछ कारणवश चीज़ों की वजह से जो है वो वैकेंसीज नहीं निकल पाई हैं, लेकिन अभी आश्वासन दिया गया है कि वैकेंसीज जल्द से जल्द बच्चों तक पहुंचाई जाएंगी। अभी कितना सही है कितना गलत है इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। ऑल्दो ठीक है ना, हम उम्मीद पर ही सारी चीज़ों को करते हैं और इस इसी उम्मीद के साथ इस चीज़ को आज मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है ना। इसके अलावा आपको लगता है कि आपका कोई भी सुझाव है रेलवे को लेकर, कोई भी बात आप कहना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं।